हेलो दोस्तों, आज है 24 अगस्त और 24 अगस्त की करंट अफेयर के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसकी PDF आपको Telegram channel city current affair पर मिल जाएगी। और देखिए, जो एवरी संडे होता है, संडे में हम क्या करते हैं, जो वीक की करंट अफेयर होती है उसका हम टेस्ट लेते हैं। तो जो Telegram Channel है आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ में जो 15 तारीख आती है और जो 30 तारीख आती है, इन दोनों दिन हम क्या करते हैं, जो महीने की करंट अफेयर होती है, जो Monthly Current Affairs होती है, उसका हम टेस्ट लेते हैं। तो आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। आर्थिक विकास संस्थान के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? आर्थिक विकास संस्थान, तो इसके अध्यक्ष बने हैं एन के सिंह। तो इसमें और कुछ याद नहीं करना है, केवल इनका हमें नाम याद करना है। इन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह की जगह ली है, जो देश के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं। और अगर हम आर्थिक विकास संस्थान की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी और इसके जो संस्थापक हैं वो कौन है? आर वी राव। तो हमें ये जानकारी याद करने की ज़रूरत नहीं है, केवल हमें इनका नाम याद होना चाहिए, एन के एन के सिंह। मलेशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं इस्माइल साबरी। तो कुछ दिन पहले क्या हुआ था कि जो मुहिद्दीन यासीन है, इन्होंने अपने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, तो इसी की वजह से ही यहाँ पर नए प्रधानमंत्री बने हैं इस्माइल साबरी। तो चलिए अब हम क्या जान लेते हैं, अब हम मलेशिया के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो मलेशिया है यह एशिया महाद्वीप का देश है और एशिया महाद्वीप में यह कहाँ पर पड़ता है? एशिया महाद्वीप में यह साउथ ईस्ट में पड़ता है, यानी यहाँ पर दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व में यह पड़ता है। तो चलिए इसकी राजधानी देख लेते हैं। इसकी राजधानी है कुआलालंपुर। और यहाँ की मुद्रा क्या है? यहाँ की मुद्रा है रिंगित। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? इस्माइल साबरी। मैं आपको लोकेशन दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर देखिए, ये भारत के उत्तरी पूर्वी राज्य है। यहाँ पर इस तरह से भारत तो यहाँ पर आता है, तो यहाँ पर भारत के बाद म्यांमार और इसके नीचे यहाँ ही बगल में क्या है, थाईलैंड, और थाईलैंड के नीचे आ जाता है मलेशिया। आप यहाँ पर देखिए, ये है मलेशिया और साथ ही साथ में ये भी क्या है, ये भी मलेशिया ही है। तो ये दोनों जगह मलेशिया है। तो एक सूचकांक जारी किया गया है, एक सूची जारी की गई है जिसमें 500 मूल्यवान कंपनियों को शामिल किया गया है, यानी ऐसी कंपनियां जिनका मूल्य अधिक है। तो इनमें सबसे ऊपर कौन है? तो इनमें सबसे ऊपर है एप्पल। और ये जो सूची है 500 कंपनियों की, यह किसने जारी की है? यह जारी की है हुरुन ग्लोबल ने, हुरुन ग्लोबल ने। और तो इसमें जो पहले स्थान पर है वो कौन है? वो तो है एप्पल। इसमें दूसरे स्थान पर है माइक्रोसॉफ्ट, जिसके मालिक कौन है? जिसके मालिक हैं बिल गेट्स। और इसमें तीसरे स्थान पर है अमेजोन, और इसके मालिक कौन है? इसके मालिक हैं जेफ बेजोस। चौथे स्थान पर है अल्फ़ाबेट, और अल्फ़ाबेट के अंडर में ही आता है गूगल।
या यूट्यूब? तो जो गूगल है वो विश्व में चौथे स्थान पर है और पाँचवें स्थान पर है फेसबुक, छठे स्थान पर है टेंसेंट। तो आप इनका नाम देख सकते हो, शांति लाल जैन। शांति लाल जैन किस बैंक के एमडी और सीईओ बने हैं? तो ये बने हैं इंडियन बैंक के एमडी और सीईओ, और इनको तीन साल के लिए एमडी और सीईओ बनाया गया है। चलिए अब हम जो इंडियन बैंक है इसके बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो ये एक सरकारी बैंक है, इंडियन बैंक जो है, और इसका मुख्यालय चेन्नई में स्थित है। वर्तमान में बारह सरकारी बैंक हैं जिनके नाम आप यहाँ पर देख सकते हो। और जो ये इंडियन बैंक है इसकी स्थापना 1907 में हुई थी और इसके एमडी और सीईओ कौन बने हैं? Shanti Lal Jain. Indian film festival of Melbourne awards 2021 में किसने सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो हमें बेस्ट फिल्म का नाम बताना है। तो बेस्ट फिल्म का नाम है सोरा रई पोटरू, सोरा रई पोटरू। और इसमें जो अभिनेता हैं वो कौन है? इसमें जो एक्टर हैं उनका नाम है, यहाँ पर देखिए ये हैं सूर्या। और ये जो सूर्या हैं इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी मिला है। तो ये जो सारे के सारे अवार्ड हैं इनके बारे में भी हम जानेंगे। और ये जो फेस्टिवल हुआ है इंडियन फिल्म फेस्टिवल, ये कहाँ पर हुआ है? यह मेलबर्न में हुआ है। और मेलबर्न कहाँ पर स्थित है? मेलबर्न स्थित है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ऑस्ट्रेलिया। तो चलिए हम सारे के सारे जो अवार्ड हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो जो बेस्ट फिल्म है वो कौन सी है? सोरारई पोट्रू। और जो बेस्ट अभिनेता हैं वो कौन से हैं? सूर्या। आप इनकी जो फ़ोटो है आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हैं सूर्या। और जो बेस्ट एक्ट्रेस है वो कौन है? विद्या बालन और निमिषा सजयन, निमिषा सजयन। तो ये दोनों ही बेस्ट एक्ट्रेस हैं। और बेस्ट निदेशक यानी बेस्ट डायरेक्टर कौन है? बेस्ट डायरेक्टर हैं अनुराग बसु। और इनके यहाँ पर ये जो ब्रैकेट में है, ये यहाँ पर क्या लिखा है? ब्रैकेट में फिल्मों के नाम यहाँ पर लिखे हैं। आप यहाँ पर जो बेस्ट सीरीज है उसका नाम भी देख सकते हैं, वो है मिर्ज़ापुर सीजन टू। और एक श्रृंखला में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कौन है? समंथा अक्कीनेनी। और एक श्रृंखला में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कौन है? मनोज वाजपेयी। तो आपको देखो याद कितना करना है, आपको केवल यहीं तक याद करना है। हालांकि आप इसको भी याद कर सकते हो क्योंकि ये भी आसान ही है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है मनोज वाजपेयी और इनकी ही सीरीज़ है द फैमिली मैन टू। और यहाँ पर ये है समंथा और ये है सूर्या और यहाँ पर ये हैं विद्या बालन। और इनको शेरनी फिल्म के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है।
डी सी जी आई ने किस कंपनी को, किस कंपनी की जाइकोव डी वैक्सीन को आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण के लिए मंजूरी दे दी है? तो ये जो डी सी जी आई है, यानी इसका मतलब क्या है? Drug controller general of India. तो इसी के अंडर में ही जो कंपनियां होती हैं उनको मंजूरी दी जाती है कि आप जो वैक्सीन है उसको बेच सकते हो या नहीं बेच सकते। तो इसके द्वारा ही जो मंजूरी है वो दी गई है। और जो वैक्सीन का नाम है वो क्या है? जाइकोव डी वैक्सीन। तो क्वेश्चन ये है कि हमें ये बताना है कि ये जो वैक्सीन है यह किस कंपनी ने बनाई है। तो यह वैक्सीन जाइडस कैडिला ने बनाई है, जाइडस। और चलिए इसके बारे में अन्य बातें भी जान लेते हैं। ये जो वैक्सीन है ये कुछ खास है क्योंकि यह डीएनए आधारित वैक्सीन है। यह कैसी वैक्सीन है? यह डीएनए आधारित वैक्सीन है और यह विश्व की ऐसी पहली वैक्सीन है जो डीएनए आधारित वैक्सीन है। तो इसी की वजह से ही इसका नाम इम्पोर्टेंट हो जाता है। और यह भारत ने ही बनाई है। ये जो जाइडस कैडिला है यह भारत की ही कंपनी है। तो यह स्वदेशी रूप से विकसित वैक्सीन है और इसको 12 साल से अधिक उम्र के बच्चों को दिया जा सकता है। चलिए अगर हम डी सी जी आई की बात करें तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इन्फीडी कंपनी और किस सोशल मीडिया कंपनी ने साझेदारी में स्मॉल बिजनेस लोन इनिशिएटिव नई पहल शुरू की है? तो जो इन्फीडी कंपनी है, जो भारत की ही कंपनी है, इसके साथ में फेसबुक ने समझौता किया है और एक नई पहल शुरू की है जिसका नाम क्या है? स्मॉल बिजनेस लोन इनिशिएटिव। तो इसके साथ में समझौता किसने किया है? इसके साथ में फेसबुक ने समझौता किया है। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि जो छोटे-छोटे बिजनेस हैं उनको जो लोन है, लोन की सुविधा प्रोवाइड कराई जाए। जो लोन है वो कौन देगा? लोन तो देगा इन्फीडी कंपनी। ये जो इन्फीडी है ये तो लोन प्रोवाइड करेगी। और जो लोन का प्रचार है, प्रचार कौन करेगा? लोन का प्रचार करेगा फेसबुक। नियो कलेक्शन नामक प्लेटफॉर्म किस बैंक ने लॉन्च किया है? तो नियो कलेक्शन, तो ये जो प्लेटफॉर्म है यह लॉन्च किया गया है, आप यहाँ पर देखिए कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा नियो कलेक्शन। तो केवल आपको इसका नाम ही याद करना है। प्लेटफॉर्म का मतलब एक वेबसाइट बनाई गई है जो लोगों की सुविधा के लिए है। अगर हम कोटक महिंद्रा बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना 2003 में हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है और इसके एमडी और सीईओ कौन है? उदय कोटक।
N P C I L, N P C I L यानी National Payments Corporation of India, L का मतलब limited, National Payments Corporation of India Limited, जिसने किसकी स्थापना की है, जिसने यूपीआई की स्थापना की है। जो यूपीआई होता है जिसके थ्रू आप एक क्लिक में पेमेंट कर देते हो, तो जो यूपीआई है वो एनपीसीआईएल के अंडर में ही होता है। तो एनपीसीआईएल ने किस बैंक के साथ साझेदारी करके यूपीआई लॉन्च किया है? तो आप यहाँ पर देखिए, ये बैंक है मशरिक। बैंक का नाम क्या है? मशरिक। तो एनपीसीआईएल ने मशरिक बैंक के साथ में समझौता किया है और समझौता करने के बाद में ये जो मशरिक बैंक है इसको यूपीआई की जो सुविधा है उसको सौंप दी है। तो अगर हम बात करें जो मशरिक बैंक है ये कहाँ पर स्थित है, आप यहाँ पर देखिए ये कौन सा देश है, ये वाला, ये देश है यूएई। तो ये जो मशरिक बैंक है यह यूएई का ही बैंक है और यहाँ पर यूपीआई की सुविधा शुरू की गई है। हाल ही में किसने गुजरात के सोमनाथ मंदिर में कई परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो जो गुजरात का सोमनाथ मंदिर है उसमें कई परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं इन्होंने। आप यहाँ पर देख सकते हो ये है गुजरात का सोमनाथ मंदिर और यहाँ पर देखो कितनी परियोजनाएं लॉन्च की गई हैं। यहाँ पर चार परियोजनाएं लॉन्च की गई हैं। तो उसको मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पर देखिए सोमनाथ शेरगाह, सोमनाथ शेरगाह, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है जैसे आप यहाँ पर समुद्र देख सकते हो तो समुद्र के किनारे किनारे यहाँ पर चौड़ी सी इस तरह से पट्टी बनाई जाएगी जिस पर लोग क्या कर सकते हैं, जिस पर लोग टहल सकते हैं। और दूसरा है सोमनाथ प्रदर्शनी केंद्र, तो यहाँ पर प्रदर्शनी केंद्र बनाया जाएगा जिससे जो पर्यटन है पर्यटन को बढ़ावा मिले। और यहाँ पर एक पुराना मंदिर है जिसको पुनर्निर्मित किया जाएगा। और चौथा यहाँ पर आधारशिला रखी गई है किसकी, पार्वती मंदिर की। तो यहाँ पर ये चार परियोजनाएं शुरू की गई हैं। संस्कृत दिवस कब मनाया जाता है? तो संस्कृत दिवस मनाया जाता है 22 अगस्त को और यह दिवस रक्षाबंधन के दिन मनाया जाता है। और इस साल जो 19 से 25 अगस्त को संस्कृत सप्ताह मनाया जा रहा है। आतंकवाद के पीड़ितों को अंतर्राष्ट्रीय स्मरण श्रद्धांजलि दिवस कब मनाया जाता है? तो यह दिवस मनाया जाता है 21 अगस्त को। देखो इसके नाम से ही पता चलता है कि जो लोग आतंकवाद से पीड़ित हो जाते हैं, जिनकी हत्या या जो लोग आतंकवाद से घायल हो जाते हैं, तो उनको याद करने के लिए और उनको श्रद्धांजलि देने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है।
विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है इक्कीस अगस्त को। और इसका उद्देश्य क्या होता है कि जो लोग हैं वो अपने से वरिष्ठ लोगों की सेवा करें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching the video. कल मिलते हैं आपसे।